जादुई सेब का पेड़। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में मोहन नाम का एक गरीब किसान रहता था। वह अपनी पत्नी सीता और दो बच्चों सुरेश और गीता के साथ मेहनत और ईमानदारी से जीवनयापन करता था। मोहन दिन रात अपने खेतों में मेहनत करता था, लेकिन गांव की मिट्टी उपजाऊ नहीं थी और बारिश भी कम होती थी, जिससे उसकी फसलें अच्छी नहीं होती थीं। वह अक्सर चिंतित रहता था कि कैसे अपने परिवार का पेट भर सके। एक दिन मोहन लकड़ियां काटने के लिए जंगल गया। दिन भर की मेहनत के बाद वह एक पेड़ के नीचे बैठकर आराम करने लगा। तभी उसकी नजर जमीन पर पड़े एक छोटे से चमकदार बीज पर पड़ी। वह बीज सुनहरे रंग का था और बहुत अनोखा लग रहा था। मोहन ने सोचा, यह बीज तो बहुत खास लगता है, क्यों ना इसे अपने खेत में लगाऊं, शायद इससे कुछ अच्छा हो जाए। वह बीज को घर ले आया और अपने खेत में बो दिया। कुछ दिनों बाद वह बीज अंकुरित हुआ और धीरे धीरे एक पौधे में बदल गया। मोहन को यह देखकर बहुत खुशी हुई और उसने रोजाना उसकी देखभाल शुरू कर दी। कुछ महीनों के भीतर वह पौधा एक बड़े पेड़ में बदल गया और उस पर सुंदर सुनहरे सेब लगने लगे। एक दिन मोहन ने उत्सुकतावश एक सेब तोड़कर खाने का निश्चय किया। जैसे ही उसने सेब का पहला टुकड़ा खाया, उसे अपने अंदर अचानक से एक अजीब सी शक्ति का अनुभव हुआ। उसका शरीर हल्का महसूस होने लगा और उसके अंदर असीम ऊर्जा आ गई। उसने महसूस किया कि यह कोई साधारण सेब नहीं था, बल्कि इसमें जादुई शक्तियां थीं। मोहन ने इस बात को सबसे छिपाकर रखा और रोजाना एक सेब खाता, जिससे उसकी ताकत और ऊर्जा बढ़ती गई। उसकी मेहनत का फल दिखने लगा और उसकी खेती भी पहले से बेहतर होने लगी। गांव के लोग उसकी इस प्रगति से हैरान थे, लेकिन मोहन ने किसी को कुछ नहीं बताया। एक दिन मोहन की पत्नी सीता ने पेड़ पर लगे सुनहरे सेब देखे और मोहन से पूछा, यह पेड़ और इसके सेब इतने अनोखे क्यों हैं? मोहन ने उसे सारा सच बताया। सीता ने कहा, हमें इस जादुई पेड़ का लाभ सिर्फ अपने लिए नहीं रखना चाहिए, हमें इसे गांव के लोगों के साथ भी साझा करना चाहिए। सीता की यह बात मोहन को सही लगी। उसने गांव के मुखिया और सभी ग्रामीणों को बुलाया और उन्हें पेड़ के बारे में बताया। मोहन ने सभी को पेड़ के सेब खाने के लिए दिए। जैसे ही गांव वालों ने सेब खाया, वे भी ताकतवर और ऊर्जावान महसूस करने लगे। अब गांव के लोग और अधिक मेहनत करने लगे और गांव में समृद्धि आने लगी। कुछ समय बाद गांव की समृद्धि की खबरें दूर दूर तक फैल गईं। अन्य गांवों से भी लोग इस जादुई सेब के पेड़ को देखने आने लगे।
मोहन का गांव अब एक सफल और खुशहाल गांव बन चुका था। गांव के लोग मोहन की ईमानदारी और अच्छे दिल की सराहना करने लगे। लेकिन एक दिन एक साधु गांव में आया और उसने मोहन से कहा, यह पेड़ तुम्हारे अच्छे कर्मों का फल है, लेकिन याद रखना, इसका दुरुपयोग मत करना। अगर तुमने इस पेड़ की शक्तियों का गलत इस्तेमाल किया तो यह पेड़ सूख जाएगा और फिर कभी नहीं उगेगा। मोहन ने साधु की बात को ध्यान से सुना और वादा किया कि वह इस पेड़ का उपयोग हमेशा अच्छे कार्यों के लिए ही करेगा। साधु ने उसे आशीर्वाद दिया और चला गया। मोहन ने साधु की चेतावनी को याद रखा और कभी भी लालच में आकर पेड़ का दुरुपयोग नहीं किया। कुछ वर्षों बाद मोहन और उसके परिवार का जीवन खुशहाल हो गया और गांव भी समृद्ध हो गया। उस जादुई सेब के पेड़ की वजह से पूरे गांव की किस्मत बदल गई थी। मोहन ने कभी लालच नहीं किया और हमेशा गांव वालों के साथ उस पेड़ का फल साझा किया। इस तरह मोहन की मेहनत, ईमानदारी और निस्वार्थ सेवा से न केवल उसका परिवार बल्कि पूरा गांव खुशहाल हो गया।